हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस video में जिस यूएफा यूरोपा लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Sporting Club de Lisbon versus Arsenal के बीच। मैच का वेन्यू होगा लिस्बन एंड किक ऑफ होगा रात में 11:15 पीएम पे। तो आर्सेनल आप जानते हैं प्रीमियर लीग का टॉप क्लब है। इस सीजन ये क्लब रेड हॉट फॉर्म में चल रहा है, प्रीमियर लीग पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पोजीशन में है और यूरोपा लीग में भी अभी तक इनका परफॉर्मेंस काफ़ी सॉलिड रहा है। इनका मैच है स्पोर्टिंग क्लब डी लिस्बन से, जो कि पोर्टुगीज लीग में खेलता है। और आप में से जो नहीं जानता उनको बता दूं, क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने जो अपने करियर की शुरुआत की थी आज से 20-25 साल पहले, वो उन्होंने स्पोर्टिंग क्लब से ही करी थी। फिलहाल स्पोर्टिंग क्लब जो है ना, इस सीजन बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस पोर्टुगीज लीग में नहीं कर पाया। जनरली ये वहाँ टाइटल रेस में रहते हैं, लेकिन इस सीजन ये पहली बार हो गए और पोर्टुगीज लीग में अभी ये फोर्थ स्पॉट में चल रहे हैं। फिलहाल ये मैच लिस्बन के घर में जरूर है, लेकिन इस मैच में जो मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट टीम है वो आर्सेनल ही होगी, because Arsenal अभी रेड हॉट फॉर्म में है। ऑल्दो इस मैच में वो अपने कुछ मेन प्लेयर्स को रेस्ट देने वाली है, उसके बावजूद मैं यहाँ पे आर्सेनल को ही बैक करूंगा, क्योंकि बैकअप प्लेयर भी आर्सेनल के खेलते हैं, तब भी मेरे अकॉर्डिंग वो बेटर है as compare to Sporting CP. ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लग रहा है शायद स्पोर्टिंग ड्रॉ करा सकती है, बट I think जहां तक है मैं इस मैच में जो फेवरेट टीम है मेरे अकॉर्डिंग जो मैच जीतेगी वो आर्सेनल ही होगी। तो स्मॉल लीग में हम आर्सेनल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात आर्सेनल की करते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट है अभी मैं इनके मैक्सिमम, यानी कि मैं सेवन प्लेयर आर्सेनल के ही पिक करने वाला हूँ। तो आर्सेनल के लिए ट्रोसार्ड और एनकेटिया दोनों बाहर हैं। अब इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। टर्नर इनके गोलकीपर होंगे, क्योंकि आर्सेनल आज चार से पांच मेन टीम प्लेयर्स को रेस्ट देने वाली है, तो मेरे अकॉर्डिंग जो गोलकीपर होंगे वो सेकंड चॉइस टर्नर ही खेलेंगे। चार इनके डिफेंडर होंगे Ben White, Holding, Gabriel and Tomiyasu. अब यहाँ पे चेंज क्या हो सकता है, अगर गेब्रियल को भी रेस्ट मिलता है तो इनके प्लेस में एक प्लेयर है किवियोर नाम का, जो इनकी न्यू साइनिंग है, इटालियन सीरिया से आया है। अभी तक उस बंदे ने एक भी मैच नहीं खेला है आर्सेनल में, जनवरी ट्रांसफर विंडो में आया था, उस बंदे को डेब्यू मिल सकता है। फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ यही बैकलाइन होगी इस मैच में। वैसे मुझे लग रहा है अगर आर्सेनल जीतेगी भी तो दोनों जगह से गोल आ सकता है, टू वन थ्री टू ऐसे टाइप की स्कोर लाइन से जीत सकती है। बट स्टिल अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं आर्सेनल को करूंगा, तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर आर्सेनल के पिक करके चल रहा हूं। आप चाहें तो ये चारों के चारों पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर ले आऊंगा, तो मैं कोई तीन पिक कर रहा हूं। और फिलहाल अगर ये बैकलाइन रहती है तो मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे Gabriel, Ben White and Tomiyasu. Gabriel और वाइट को तो मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा, दोनों अटैकिंग रिटर्न्स भी दे सकते हैं, यानी कि हेडेड गोल लगा सकते हैं। और गेब्रियल सॉरी बेन वाइट ने तो लास्ट जो प्रीमियर लीग मैच हुआ उसमें ही यहाँ से इस एरिया से ही गोल मारता आगे आके राइट बैक पोजीशन से, और दोनों डिफेंसिव भी अच्छे हैं, तो मैं इन दोनों को तो श्योरली पिक करूंगा। जो मेरा थर्ड डिफेंडर है टोमियासु है, बिकॉज ये ज़्यादा अटैक करते हैं होल्डिंग के कंपैरिजन में, इस वजह से कभी कभी असिस्ट वगैरह का चांस बढ़ जाता है। इस वजह से अभी मैं टोमियासु को पिक कर रहा हूँ, लेकिन कभी कभी जब इनका ऑफ डे आता है ना तो मिकेल अर्टेटा इनको जल्दी सब्सिट्यूट कर देते हैं। हमने लास्ट प्रीमियर लीग मैच में ही देखा 45 मिनट में निकाल दिया गया था, जो अभी बर्नमाउथ के अगेंस्ट आर्सेनल ने खेला। इस वजह से आपको लगता है इस मैच में भी इनका ऑफ डे जाएगा तो आप यहाँ पे इनके प्लेस में रॉब होल्डिंग के साथ जा सकते हैं, जिन्होंने अभी तक ठीक ठाक किया जितने भी यूरोपा लीग मैचेस में मौका मिला है। बट अभी मैं गेब्रियल, वाइट और टोमियासु इन तीन डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। अब मिडफील्ड में पार्टी को रेस्ट मिलेगा, जॉर्जिनियो वापस आ जाएंगे, उनके साथ खेलेंगे झाका। फिलहाल झाका मैं इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन जॉर्जिनियो अभी तक जितने भी इन्होंने आर्सेनल में मैचेस खेले हैं हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, और यही जैसे चेल्सी में परफॉर्मेंस देते थे वैसे ही यहाँ पे भी दे रहे हैं, बिना गोल असिस्ट के Fantasy वाइज 25, 30, 35, 40 पॉइंट भी देते रहे, कभी कभी असिस्ट पोटेंशियल भी तगड़ा है। इस वजह से मैं अभी के लिए मिडफील्ड में जॉर्जिनियो के साथ जा रहा हूँ। लेकिन आपको लगता है जॉर्जिनियो फ्लॉप होंगे, आप कंफर्म है आर्सेनल क्लीन शीट रख लेगा, तो आप जॉर्जिनियो हटा के सीधे सीधे फोर्थ आर्सेनल डिफेंडर होल्डिंग को भी पिक करके चल सकते हैं। ग्रेनेट जाका अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अब अटैकिंग मिडफील्ड में ओडीगार्ड खेलेंगे, मस्ट पिक रहेंगे। वैसे ये कई पर रूमर्स ये भी आते हैं कि इनको भी रेस्ट मिलेगा, फाबियो विएरा खेल सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ ओडीगार्ड खेलेंगे। One of the best player हैं इस सीजन आर्सेनल के। अगर मैं आपको लीग के स्टैट दिखाऊं, नौ गोल छह असिस्ट कर चुके हैं, कॉर्नर किक फ्री किक भी लेते हैं, इस वजह से मस्ट पिक रहेंगे। मार्टिनेली मस्ट पिक है। आफ्टर वर्ल्ड कप स्टार्टिंग चार पांच मैचेस में फॉर्म में नहीं थे, लेकिन लास्ट तीन चार मैचेस से रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, और अगर साका नहीं स्टार्ट करते हैं तो आई थिंक मार्टिनेली जो है इस मैच में कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। अब रूमर सारे की राइट मिडफील्ड पोजीशन में साका को रेस्ट मिलने वाला है। रीस नेल्सन जो कि कल्ट हीरो है, इनको स्टार्ट मिलेगा। आपने अगर अभी लास्ट जो आर्सेनल का प्रीमियर लीग मैच हुआ बमौत वाला वो देखा होगा, आर्सेनल टू टू का ड्रॉ चल रहा था, नाइन्टी सेवन्थ मिनट था एक्स्ट्रा टाइम का, और रीस नेल्सन ने आके विनर स्कोर कर दिया था। अभी तक जितने भी इनको मौके मिले रिसेंटली नेल्सन ने बहुत अच्छा किया है, क्रूशियल गोल्स मारे हैं, इस वजह से अभी मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे नेल्सन को पिक करके चल रहा हूँ। बाकी अगर साका खेलते हैं आप जानते हो मस्ट पिक तो रहेंगे, फिर वो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के भी टॉप टॉप ऑप्शन बन जाएंगे। लेकिन फिलहाल मैं अभी के लिए नेल्सन को भी ट्रस्ट कर रहा हूँ और मैं नेल्सन पे पॉइंट ले रहा हूँ, या एक तरीके से मैं इनको पिक ही करके चल रहा हूँ। स्मिथ रो एक टाइम में स्मिथ रो बहुत अच्छा प्लेयर था, लास्ट सीजन ये साका सब अच्छा खेलते थे, लेकिन उसके बाद इनको एक बहुत लॉन्ग टर्म इंजरी हुई, एक तरीके से करियर में बीच में डाउनफॉल आ गया। अब वापसी कर ली है, प्लेयर अच्छा है, स्किलफुल है, लेकिन अभी के लिए मेरे पास इनको पिक करने के लिए मिडफील्ड में स्पॉट भी नहीं था और आई थिंक ये बिना गोल असिस्ट के बहुत ज़्यादा पॉइंट भी नहीं देंगे। अभी मैंने पिक नहीं किया, लेकिन पॉइंट लेना है मिडफील्ड में जॉर्जिनियो वाले प्लेस में पॉइंट लिया जा सकता है स्मिथ रो पे, बट फिलहाल अभी के लिए मैंने स्मिथ रो को इग्नोर किया है। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। वैसे अब गेब्रियल हिसूस भी फिट हो गए हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता उनको डायरेक्ट स्टार्ट मिलेगा, थोड़े उनके अभी धीरे धीरे करके ही मौका मिलेगा क्योंकि इंजरी से कमबैक कर रहे हैं। बट इन केस किसी को स्टार्ट करते हुए दिखाई देते हैं तो वो हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
पेनाल्टी साका लेंगे और ये मैंने आर्सेनल के सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं स्पोर्टिंग की, तो उनके लिए उनके सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर उगाटे इस मैच में सस्पेंडेड हैं। अब इनकी प्रोबेबल हम देखते हैं। एडन इनके गोलकीपर हैं, I think ये ज़्यादा टेस्ट होंगे तो मैं गोलकीपर एडन को ही पिक करके चल रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलते हैं डियामोंडे, कोटेस और इनेसियो इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा रीस और इसगायो इनके दो विंग बैक्स हैं और ये पांचों प्लेयर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। फिलहाल मैं यहाँ से एक डिफेंडर श्योरली ले आ रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो सारे स्किप भी कर सकते हैं, बट मुझे दो बहुत स्टैंड आउट ऑप्शन नजर आ रहे हैं, वो है इनेसियो एंड सेबेस्टियन कोटेस। ये दोनों बहुत इंप्रेसिव है, एक्सपीरियंस्ड है, दोनों डिफेंसिवली अच्छे हैं, दोनों हेडर में गोल लगा सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं इनेसियो के साथ जा रहा हूँ क्योंकि ये पीछे से लॉन्ग बॉल्स वगैरह भी काफी देते हैं, जिससे असिस्ट वगैरह का चांस बढ़ता है। इनफैक्ट इन्होंने अपनी लीग में तीन असिस्ट भी किए हैं। लेकिन आप चाहते हैं यहाँ पे सेबेस्टियन कोटेस को भी पिक कर सकते हैं, बट फिलहाल मैंने इनेसियो को पिक किया है। अब जो इनके विंग बैक है, जनरली हम देखते हैं जो विंग बैक्स होते हैं वो काफी अटैकिंग होते हैं, लेकिन इनके केस में ऐसा नहीं है, इनके दोनों विंग बैक्स के नंबर्स बहुत ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है। तो फिलहाल मैं सिर्फ इनेसियो पिक कर रहा हूं, आप इनके प्लेस में कोटेस ले सकते हैं या आप इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हैं। मिडफील्ड में उगाटे के प्लेस में टनलोंगो आ जाएंगे, यंगस्टर है, अभी तक बहुत ज्यादा खास किया नहीं, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। उनके अलॉन्ग साइड मोरिटा खेलेंगे जिनको मैं पिक कर रहा हूँ, जैपनीज इंटरनेशनल है, अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करता है और ये बंदा बॉक्स टू बॉक्स आके गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है। इनफैक्ट अपनी लीग में पांच गोल और एक असिस्ट किया है, तो मैं फिलहाल के लिए मोरिटा को पिक करके चल रहा हूँ। अब मैं मिडफील्ड में एक और प्लेयर पिक करूंगा, वह है पेड्रो गोनकाल्वेस, जो स्पोर्टिंग का बेस्ट प्लेयर है इस सीजन का, लीग में टॉप स्कोरर है, बारह गोल मारे हैं, छह असिस्ट किए, most of the corner kick free kick लेता है और पेनल्टी टेकर भी गोनकाल्वेस है। हंड्रेड परसेंट मैं रिकमेंड करूंगा, किसी को लग रहा है एक ड्रॉ होगा ये मैच तो आप इनको वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं स्मॉल लीग में। अब एक और अच्छा प्लेयर है एडवर्ड्स नाम का, छह गोल चार असिस्ट है एडवर्ड्स के लीग में, गोल स्कोरर जरूर है, लेकिन दिक्कत क्या है ना, अभी आफ्टर वर्ल्ड कप एडवर्ड्स ने I think दस मैचेस खेले होंगे, उसमें सिर्फ एक या दो गोल मारे हैं, यानी कि वर्ल्ड कप के बाद से इनकी फॉर्म ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो फिलहाल अभी के लिए मैंने एडवर्ड्स को पिक नहीं किया क्योंकि शायद ये बिना गोल असिस्ट के ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, लेकिन आपको पिक करना है तो आप मोरिटा हटा के एडवर्ड्स के साथ जा सकते हैं, या अगर आप चारों डिफेंडर आर्सेनल के लिए आ रहे हो और पीछे से इनेशियो नहीं ले रहे तो आप मोरिटा, एडवर्ड्स, पेड्रो गोनकाल्वेस इन तीनों को भी पिक करके चल सकते हैं। लेकिन फिलहाल अभी के लिए मैंने एडवर्ड्स को इग्नोर किया है। शर्मेटी इनका मेन नंबर नाइन है, दो तीन गोल मारे हैं लेकिन बिना गोल असिस्ट के ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा और कंसिस्टेंट भी नहीं है, तो फिलहाल अभी के लिए मैंने शर्मेटी को भी इग्नोर किया है। तो ये स्पोर्टिंग की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी पेड्रो गोनकाल्वेस लेंगे और ये मैंने स्पोर्टिंग के सीजन के स्टैट लिखे हैं इनके वहाँ पोर्टुगीज लीग के। अभी जो मेरी prediction है, मैं एक narrow two one Arsenal victory के साथ जा रहा हूँ। I think ये ड्रॉ भी हो सकता है, आर्सेनल के ज़्यादा चांसेस है जीतने के, और ऐसा भी हो सकता है आर्सेनल क्लीन शीट से जीत जाए। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने एडन लिया है स्पोर्टिंग के, उनके एक डिफेंडर इनेशियो। अभी के लिए मैंने तीन आर्सेनल के डिफेंडर लिए, बेन वाइट, गैब्रियल, टोमियासु। आप टोमियासु के प्लेस में रॉब होल्डिंग के साथ जा सकते हैं, या अगर किवियोर खेलते हैं आप उनको पिक करके चल सकते हैं।
मिडफील्ड में मैंने ओडीगार्ड लिया है, पेड्रो गोनकाल्विस है, मोरीटा है, जॉर्जिनियो है और गेब्रियल मार्टिनेली है और फॉरवर्ड में मैंने नेल्सन को पिक किया। इन केस अगर साका स्टार्ट नहीं करते तो I think captaincy के टॉप ऑप्शन मार्टिनेली रहेंगे। वाइस कैप्टनसी आप ओडीगार्ड को दे सकते हैं, आप नेल्सन पे ट्रस्ट करते हैं आप इनको भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। एक और चेंज आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको फोर्थ डिफेंडर ले आना है, जॉर्जिनियो हटाइए, आपको लग रहा है आर्सेनल की क्लीन शीट आएगी, फोर्थ आर्सेनल डिफेंडर ले जाइए। उस केस में आप चाहे तो इनेशियो हटा के मिडफील्ड में एडवर्ड्स को ही पिक करके चल सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो मेरे Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।